हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini classes में। तो आज 11 तारीख की शिक्षा एवं रोजगार से जुड़ी हुई प्रमुख खबरों को मैं आप सबके सामने लेके आई हूँ। देखिए हेडलाइंस है हमारी, भर्ती न निकलने पर कोर्ट की शरण लेंगे प्रतियोगी। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती संबंधी जानकारी, नीट परीक्षा के जाने दिशा निर्देश, लोक सेवा आयोग की महत्वपूर्ण सूचना और अन्य भी महत्वपूर्ण सूचनाएँ हैं। गाइस, मैं थंबनेल में सारी सूचनाएँ नहीं शो कर पाती हूँ, लेकिन वीडियो में ऐसी बहुत सारी खबरें रहती हैं जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहती हैं। तो गाइज़, अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें। गाइज़, थोड़ा सा वीडियो भी जो है शेयर कर दीजिए करिए अगर आपको अच्छा लगता है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। हमारी पहली खबर है, चयनित अधिकारियों तक पहुँची सीबीआई, यानी कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के भर्ती परीक्षाओं में धांधली की जांच कर रही सीबीआई के तेवर पहली बार सख्त नजर आए हैं। सीबीआई के निशाने पर अब चयनित अधिकारी आ गए हैं। गुरुवार को 2015 में एसडीएम पद पर चयनित अधिकारी से गोविंदपुर स्थित कैंप कार्यालय में घंटों पूछताछ की गई। इसके अलावा आयोग के अपर निजी सचिव और पूर्व परीक्षा नियंत्रक से भी पूछताछ हुई। पूछताछ का सिलसिला जारी रहने की उम्मीद है। तो देखिए किस प्रकार जो है सीबीआई लगी हुई है कि जो है जो भी लोग भ्रष्टाचार किए हैं उनको जो है पकड़ में आए, उनसे पूछताछ में लगी हुई है। अगली खबर भी लोक सेवा आयोग से ही है। तो देखिए आयोग ने विज्ञापन संख्या डैश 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 की जो है समीक्षा और सहायक समीक्षा अधिकारी के जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। ध्यान रखेंगे परीक्षा जो है 20 सितंबर 2020 को रविवार को दो सत्रों में साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह और ढाई से साढ़े तीन के मध्य होनी है। और जो है विद्यार्थी अपना प्रवेश पत्र एच टी टी पी जो है U P S C dot U P dot nic dot in पर जाकर जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो दो फोटो के साथ आईडी प्रूफ की मूल और जो है छाया प्रति लेकर उपस्थित होंगे छात्र। अगली खबर है, UPPSC अभ्यर्थियों को परीक्षा के दौरान मास्क पहनना होगा ज़रूरी, यानी कि संघ लोक सेवा आयोग की 4 अक्टूबर को प्रस्तावित प्रारंभिक परीक्षा के दौरान अभ्यर्थियों को मास्क पहनना अनिवार्य होगा। छात्रों को पारदर्शी बोतल में सैनिटाइजर लाने की भी छूट होगी। पहले 31 मई को होने वाली यह प्रारंभिक परीक्षा को कोरोना के बढ़ते संक्रमण के चलते टाल दिया गया था। परीक्षा को लेकर जारी दी गए जो है दिशा निर्देश के मुताबिक बिना फेस मास्क किसी अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र में प्रवेश नहीं मिलेगा। अगली खबर है, भर्ती की भर्ती जो है ना निकलने पर कोर्ट शरण लेंगे परीक्षार्थी प्रतियोगी। तो ठीक है, तो सालों से अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड डिग्री कॉलेजों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पद खाली हैं। आप सभी को मैं कई दिनों से ये न्यूज़ दे रही हूँ। तो हर विषय में ना शिक्षकों की कमी होने से पढ़ाई के विपरीत प्रभाव पड़ रहा है और वहीं रोजगार की आस में भर्ती निकलने के इंतजार कर रहे अभ्यर्थी निराशा व्याप्त है उनमें। और इधर अधिचयन जारी होने के बावजूद आरक्षण निर्धारण न होने पर भर्ती फंसी हुई है। अधिकारियों के रवैये से प्रतियोगियों में बहुत खासी नाराजगी है। तो जल्द भर्ती न निकलने पर प्रतियोगी हाई कोर्ट में याचिका दाखिल करेंगे। तो देखिए असिस्टेंट प्रोफेसर की लगभग पैंतालीस सौ पद खाली हैं और भर्ती निकलने का नाम ले नहीं रही है।
अगली खबर है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से रिलेटेड शिक्षा मित्र को आवेदन फॉर्म में त्रुटि सुधार कराने के निर्देश, यानी कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती 2019 में शामिल शिक्षा मित्र को उनके आवेदन फॉर्म में की गई मामूली त्रुटि सुधारने में का अवसर जो है आदेश दिया गया है। कोर्ट ने कहा कि याची अपना प्रत्यावेदन संबंधी प्राधिकारी को दें। कामेंद्र सिंह की याचिका पर यह आदेश न्यायमूर्ति पंकज भाटिया ने दी। याची के अधिवक्ता अग्निहोत्री जी का कहना है कि जो है याची आवेदन फॉर्म में अपने शिक्षा मित्र के अनुभव वाला कॉलम भरना भूल गया और इस संबंध में उसने बेसिक शिक्षा विभाग में प्रत्यावेदन देकर त्रुटि सुधारने का अनुरोध किया, लेकिन उस पर कोई निर्णय नहीं लिया गया। तो अब देखिए जो है हाईकोर्ट के आदेश अनुसार त्रुटि सुधार कराने के आदेश दिए गए हैं। अगली खबर है परिषदीय स्कूलों में नए सत्र से एनसीईआरटी की पुस्तकें, यानी कि अब जो है 2021-22 के सत्र से जो है एक से आठवीं तक के जो है छात्रों के लिए एनसीईआरटी चरणबद्ध तरीके से बच्चों को पढ़ाई जाएगी। ये चीज़ ध्यान रखिए, अब एनसीईआरटी की वैल्यू और ज़्यादा बढ़ने वाली है। अगली खबर है एलयू यानी कि लखनऊ यूनिवर्सिटी पीएचडी लिखित परीक्षा के नतीजे जारी। तो लखनऊ विश्वविद्यालय में पीएचडी प्रवेश पर, जो है के लिए आयोजित लिखित परीक्षा में चयनित अभ्यर्थियों की सूची गुरुवार को जारी कर दी है और जिन लोगों ने भी जो अपना रिजल्ट नहीं देखा है तो वो W W W dot L K O U N I V dot A C dot in पर विजिट करके अपना जो है रिजल्ट देख सकते हैं। अगली खबर है यूपी बोर्ड की परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि 30 सितंबर तक बढ़ी, यानी कि कम आवेदन को देखते हुए बोर्ड ने प्रवेश लेने की तिथि 21 तक बढ़ाई। तो यूपी बोर्ड ने हाई स्कूल और इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के लिए कम आवेदन को देखते हुए दसवीं बारहवीं परीक्षा के फॉर्म भरने और छात्रों के विवरण वेबसाइट पर अपलोड करने की अंतिम तिथि बढ़ाकर 30 सितंबर कर दी है। तो गाइज जो है डेट बढ़ गई है, जिन लोगों ने भी फॉर्म नहीं भरा है वो ज़रूर भर दें और जिनके बच्चे हों वो भर दें, ठीक है। जो जो है नौवीं और ग्यारहवीं के अग्रिम पंजीकरण जो है तीस तक है। अगली खबर है नीट परीक्षा से रिलेटेड मोबाइल, किताब और बैग पर रहेगा प्रतिबंध, यानी कि अड़तीस सौ तिरसठ केंद्र पर होगी मेडिकल प्रवेश परीक्षा, पंद्रह लाख संतानवे हजार चार सौ तैंतीस छात्र होंगे शामिल। तो जो है डिजिटल सिग्नेचर से जांच किए जाएंगे, 40 मिनट के स्लॉट में 80 छात्र आएंगे, ठीक है। और चौहत्तर प्रतिशत ने दी थी, आप सभी को पता है कि जेईई मेंस परीक्षा। तो देश भर में 1 से 6 सितंबर तक आप सभी को पता है कि जेईई मेंस की परीक्षा हुई, तो इसमें जो है चौहत्तर प्रतिशत विद्यार्थियों ने जेईई मेन की परीक्षा दी है। अगली खबर है आरक्षी नागरिक पुलिस भर्ती में 44 अभ्यर्थी जो है सफल, यानी कि आरक्षी नागरिक पुलिस जो है आरक्षी पीएसी पदों की भर्ती सीधे भर्ती में 44 अभ्यर्थी सफल हुए। अक्टूबर 2018 में जनपद के चयनित कुल पंचानवे अभ्यर्थियों के चिकित्सा परीक्षण में चरित्र सत्यापन पुलिस लाइन में गुरुवार को शुरू हुआ। क्षेत्राधिकारी घनघटा अम्बरीश भदौरिया की अध्यक्षता में गठित कमेटी ने जांच की। तो वर्ष 2018 में चयनित अभ्यर्थियों का हुआ चिकित्सा परीक्षण, पुलिस लाइन में पहुंचे पहले दिन 50 अभ्यर्थी, 6 हुए रिजेक्ट।
अगली खबर है, इस वर्ष के अंत तक स्कूलों में पहुँच जाएँगे टैबलेट, यानी कि प्रदेश के सरकारी प्राइमरी स्कूलों में टैबलेट इस वर्ष के अंत तक पहुँच जाएँगे। प्रदेश के 1.59 स्कूलों में जो है लाख स्कूलों में प्रधानाचार्यों को एक एक टैबलेट दिया जाना है और इसकी खरीद की प्रक्रिया शुरू हो गई है। बेसिक शिक्षा विभाग को एक लाख चौंसठ हज़ार तीन सौ तेईस टैबलेट खरीदने हैं और इसमें 150 करोड़ का खर्च आएगा। वर्ष के अंत तक टैबलेट स्कूलों तक पहुँच जाएँगे और टैबलेट के लिए कंपनियाँ उनतीस सितंबर तक आवेदन कर सकेंगी। तो देखिए, पिछले सत्र में राज्य सरकार ऐसे टैबलेट की खरीद करने जा रही थी जिससे फ़ोटो के माध्यम से हाजिरी ली जा सके, लेकिन सेल्फी के माध्यम से हाजिरी का खूब विरोध हुआ, जिसका तोड़ निकालते हुए सरकार ने बायोमेट्रिक हाजिरी वाले टैबलेट की व्यवस्था की है और इसके माध्यम से बच्चों की हाजिरी भी सुनिश्चित की योजना बनाई जा रही है। अगली खबर है, नई शिक्षा नीति में बाल्यावस्था शिक्षा पर रखा गया है ध्यान, यानी कि ज़िले के पटेहरा स्थित जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में नई शिक्षा नीति 2020 में आयोजित सात दिवसीय वेबिनार के दूसरे वक्ताओं ने कहा कि नई शिक्षा नीति में पूर्व बाल्यावस्था व बुनियादी पर सरकार ने विशेष फोकस किया है। प्री स्कूलिंग के तहत तीन से छः वर्ष के बच्चों की पहली बार शामिल किया गया है और इससे पहले प्राइमरी में छः वर्ष पर बच्चों का दाखिला लिया जाता था। पूर्व बाल्यावस्था शिक्षा के लिए आंगनवाड़ी केंद्रों को मज़बूत बनाया जाएगा, यानी कि जो है नींव मज़बूत करने का जो है आधार लिया गया है। तो चलिए यही समाप्त होता है आज का अपडेट। और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर ले और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you very much.